Hello friends, welcome to channel Masters of Botany again. मैं हूं आपका दोस्त विनय कुमार सिंह और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने लास्ट पार्ट के बारे में, Banaras University M S C botany entrance examination का जो क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करा रहे थे 2012 का, उसके पार्ट 15 के बारे में, जो कि आपका लास्ट पार्ट है, क्योंकि जो पुराने पेपर्स थे वहाँ पे 150 क्वेश्चन पूछा जाता था। अब नए जो क्वेश्चन है वहाँ पे नए Question papers में क्वेश्चन नंबर्स घटा दिया गया है, 120 ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 141 पे। Which is the correct combination. Okay, तो यहाँ पे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको प्लांट फैमिलीज पढ़ना होता, वहाँ पे कंडीशंस हैं ये स्टेमन का, ठीक है, स्टेमन डिफरेंट डिफरेंट कह रहा है। मोनोडेल्फस कंडीशन पाया जाता है साइट्रस में, और ऑप्शन है डायडेल्फस मिलता है पी में, पॉलीडेल्फस मिलता है चाइना रोज़ में, एपिपेटालस मिलता है लिली में। तो इन चारों में से कौन सा सही है? जब आप इसके एक्सप्लेनेशन पे जाएंगे आप देखेंगे कि साइट्रस जो होता है वहाँ पे आपको पॉलीडेल्फस कंडीशन मिलता है, मतलब जो स्टेमन होते हैं उनके फिलामेंट्स फ्यूज़ होते हैं, और फ्यूज़ होके वो ऐसा नहीं कि सारे फिलामेंट फ्यूज़ रहते हैं एक दूसरे से, एक दूसरे से नहीं, तीन चार ऐसे, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं चार इसके फिलामेंट फ्यूज़ हैं, बाकी अलग हैं, तो ऐसे ये चार चार स्टेमन का ग्रुप बनाता है, तो इसे पॉलीडेल्फस कंडीशन बोलते हैं, ठीक है। और वैसे ही आपको जैसे यहाँ पे एक दिया है पॉलीडेल्फस मिलता है चाइना रोज़ में, तो ये गलत है, मोनोडेल्फस मिलता है चाइना रोज़ में और पॉलीडेल्फस आपको साइट्रस में मिलता है। मोनोडेल्फस का मतलब सारे जो स्टेमन है वो एक साथ फ्यूज़ होके उनके फिलामेंट एक ट्यूब बनाते हैं। ये जो आप एक ट्यूब देख रहे हैं ये स्टेमन्स के फ्यूज़न से बनता है चाइना रोज़ में, या जिसको आप हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस बोलते हैं। तो यहाँ पे मोनोडेल्फस कंडीशन है। ओके, जब स्टेमन्स फ्यूज़ होके आ, सारे मतलब फिलामेंट फ्यूज़ रहे हैं तो उसे मोनोडेल्फस कंडीशन बोलेंगे, आ, और जब ग्रुप बनाए मोर देन वन तो पॉलीडेल्फस कंडीशन बोलेंगे। वही ये जो यहाँ पे दिया हुआ है कि डाइडेल्फस मिलता है पी में, ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। जब आप लेगुमिनोसी जो फैमिली है आपका, वहाँ की कोई भी आप फ्लावर उठाएंगे उसका स्टेम स्टेमन देखेंगे तो वहाँ पे दो ग्रुप रहता है। आप देखेंगे यहाँ पे जो लेगुमिनेसी है वहाँ पे टेन स्टेमन पाए जाते हैं। टेन स्टेमन में से नाइन के फिलामेंट जो होता है वो फ्यूज़ रहते हैं आपस में, ठीक है। आप देखेंगे मोस्ट ऑफ द पार्ट उनके फ्यूज़ रहते हैं आपस में और एक अलग होता है। इसे नाइन प्लस वन अरेंजमेंट बोलते हैं, क्योंकि ये स्टेमन का दो ग्रुप बनता है इसलिए इसको डायडेल्फस बोलते हैं। और ये पी में हमें मिलता है, पी लेगुमिनेसी का मेंबर है, तो यही करेक्ट कॉम्बिनेशन है। जहाँ तक बात है एपिपेटालस इन लिली, तो ये एक लिली है। जैसे आप लिली को कभी खोलिए तो आपको वहाँ पे स्टेमन्स जो है, एपिपेटालस का मतलब पेटल पे ही वो आ, उनका ग्रोथ हुआ रहता है, तो ऐसा नहीं होता, वो एकदम नीचे से आप बेस से उगे हुए रहते हैं जो स्टेमन्स होते हैं, एपिपेटलस नहीं होते, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन सेकंड है। 142 पे चलते हैं। Type of placentation in China rose. China rose वही आपका हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, उसका कॉमन नेम चाइना रोज है। कह रहा है वहाँ पे कै, कैसा प्लेसेंटेशन पाया जाता है। तो चाइना रोज जो है मालवेसी फैमिली से बिलोंग करता है और मालवेसी फैमिली का फीचर है कि वहाँ पे एक्साइल प्लेसेंटेशन होता है। अब देखते हैं इसमें एक्साइल प्लेसेंटेशन पाया जाता है कि नहीं। तो ये आ, उसका टीएस है, ट्रांसवर्स सेक्शन है ओवरी का। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, उतना क्लियर ये पिक्चर नहीं है क्योंकि नॉर्मल कैमरा से खींचा हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ऐसा सर्कल बना हुआ ये है, आ, ये यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये ओवरी का पार्ट है। इसका टीएस आप काटेंगे तो सेंटर में जो है होता है यहाँ पे ये प्लेसेंटा होता है यहाँ पे, और यहीं से ओव्यूल्स लगे हुए रहेंगे और ये सेप्टेशन होता है। तो ऐसा कंडीशन जो होता है वो जहाँ पे कई सारे मल्टी कार्पेलरी ओवरी हो आपका और वहाँ पे ओव्यूल्स लगे हों सेंटर में, इसको एक्साइल प्लेसेंटेशन बोलते हैं और ये चाइना रोज में मिलता है। तो क्या होगा आपका सेकंड वाला। Uh, 143 पे चलते हैं। Which one of the following has the correct sequence of increasing organisational complexity. तो कॉम्प्लेक्सिटी के बेसिस पे आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपका आता है स्पीसीज, स्पीसीज के बाद आता है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन के बाद कम्युनिटी, कम्युनिटी के बाद इकोसिस्टम। ये कैसे होता है आप इसके एक्सप्लेनेशन पर जाएंगे तो स्पीसीज जो होता है, जैसे आपको पता है मैंगीफेरा इंडिका या अजाडिरेक्टा इंडिका या कुछ भी प्लांट हुआ, कोई भी एनिमल हुआ, जो इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म होते हैं किसी स्पीसीज का, वो बेसिक यूनिट होते हैं इकोलॉजिकल हायरार्की में, मतलब सबसे नीचे बेसिक, ओके। और फिर पॉपुलेशन क्या होता है, monospecific group of organism which live together in more or less similar environmental condition are called population. अब कह रहा है मोनोस्पेसिफिक ग्रुप मतलब एक ही स्पीसीज के जब कई सारे मेंबर्स होते हैं, वो एक साथ रहते हैं किसी एरिया में सिमिलर एनवायरमेंटल कंडीशन में, तो उन्हें पॉपुलेशन बोलते हैं। अब आप देख सकते हैं आपको हायरार्की यहाँ पे मिल रही। सबसे पहले एक ही स्पीसीज का एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म था, फिर पॉपुलेशन क्या होता है, उसी इंडिविजुअल मतलब ऑर्गेनिज्म जो है एक स्पीसीज का, उसको बहुत सारे मेंबर एक साथ रहने लगे, तो स्पीसीज से आप देखिए थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ गई। इधर एक ही स्पीसीज के कई सारे मेंबर एक साथ रहने लगे तो पॉपुलेशन हो गया। अब कम्युनिटी क्या होती है, polyspecific group of organism which live together in more or less similar environmental condition are called community. अब पॉपुलेशन में ही जब दो या दो से ज़्यादा जो है स्पीसीज के पॉपुलेशन एक साथ रहने लगते हैं तब उसे कम्युनिटी बोला जाता है। वैसे ecosystem, the system form by interaction between community and environment is called ecosystem. अब जब हम कम्युनिटी के साथ एनवायरमेंटल कंडीशंस को भी जोड़ देते हैं तब उसे हम इकोसिस्टम बोलते हैं। उनके दोनों के बीच का, कम्युनिटी के बीच का मतलब कई सारे एक स्पीसीज के इंडिविजुअल रहेंगे एक साथ में और इन्वायरमेंटल कंडीशन को भी हम साथ में कंसीडर करते हैं, तब वो बनता है हमारा इकोसिस्टम। तो आप देखिए स्पीसीज से कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ के पॉपुलेशन आई, पॉपुलेशन से कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ के कम्युनिटी पे, और कम्युनिटी से आपका इकोसिस्टम पे। तो ये आपको हायरार्की मिलेगी, species, population, community and ecosystem. तो इसीलिए species, population, community and ecosystem इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। चलते हैं 144 पे। The transient population between two adjacent ecotypes is called. अब कह रहा है कि वो पॉपुलेशन कौन से होते हैं जो दो करीबी इकोटाइप्स के बीच के पॉपुलेशन होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? डीम, हाइब्रिड, रेस या क्लाइन। अब इसका भी एक्सप्लेनेशन देखते हैं। डीम बोलते हैं an assemblage of closely related interbreeding individual of a species occurring in an area. मतलब एक ही स्पीसीज के कुछ इंडिविजुअल जो आपस में इंटरब्रीड करते हों और एक किसी पर्टिकुलर एरिया में रह रहे हों, ठीक है। जैसे कोई भी आप स्पीसीज ले लीजिए, उसके कुछ मेंबर हैं, एक वो पर्टिकुलर प्लेस पे रहते हैं, ठीक है। तो वो जो मतलब ग्रुप ही बनाएंगे, बात हो रही है एक ही स्पीसीज के, उसके इंडिविजुअल एक कहीं पे रहते हैं, तो उसको आप क्या बोलेंगे? एक ही स्पीसीज के कई सारे जो इंडिविजुअल हैं एक ही जगह पे रहते हैं, वो एक जीन पूल ही तो है, क्योंकि उनमें बहुत सारे जो इस इंडिविजुअल हैं अलग अलग टाइप के उसमें जीन पाए जाते हैं। मतलब डीएनए एक ही रहेगा पर वेरिएंट वेराइटी रहेगी, क्योंकि जीन में एलील्स होते हैं, तो उनको आप आप कह सकते हैं जीन पूल। तो वो कॉमन मतलब शेयर शेयर करते हैं कॉमन जीन पूल का, उन्हीं में इंटरब्रीडिंग सब कुछ होता रहता है, तो ऐसे पॉपुलेशन को हम डीम बोलते हैं, ठीक। अब आते हैं हाइब्रिड। हाइब्रिड क्या होता है? हाइब्रिड आपको क्लियरली पता है, इंडिविजुअल जो प्रोड्यूस होते हैं after crossing two different species या जेनरा, तब उसको हाइब्रिड बोलते हैं। रेस पे आते हैं। रेस भी आप कह लीजिए uh, एक मतलब एक ही स्पीसीज के इंडिविजुअल होते हैं, group of individual within a species जो परमानेंट ब्रीड बनाते हैं। और ये जो रेसेस के मेंबर होते हैं ये ब्रीड कर सकते हैं आपस में फ्रीली। तो रेसेस आपने ह्यूमन रेसेस के बारे में पढ़ा होगा, डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो हम ऐसे एक ही स्पीसीज है, होमोसेपियंस ही हैं, पर हमारे में भी कई सारे रेसेस पाए जाते हैं, क्योंकि वो मतलब परमानेंट ब्रीड होते हैं, एक ही स्पीसीज के होते हैं पर अलग अलग रहते हैं और वो ब्रीड करते हैं, तो उन्हें रेस बोला जाता है। क्लाइन जो होता है यही होते हैं आपके transient population in between two ecotypes. और इकोटाइप्स क्या होते हैं? तो मतलब जो ट्रांजिएंट पॉपुलेशन होते हैं दो इकोटाइप के बीच में, तो उन्हें क्लाइन बोलते हैं। और इकोटाइप किसे बोला जाता है? इकोटाइप जो होते हैं उनका जीनोटाइप सिमिलर होता है, सारी चीज़ें सिमिलर होती हैं, बट वो डिसिमिलर फिनोटाइप टाइप वाले होते हैं। क्योंकि जैसे मान लीजिए कोई प्लांट स्पीसीज है, वो दो अलग अलग जगह पे ग्रो करता है, एक मान लीजिए ट्रॉपिकल है और एक टेम्परेट रीजन्स में ग्रो करता है, तब ये हो सकता है कि उनका फिनोटाइप अलग अलग हो। तो ऐसे ऐसे टाइप जो होते हैं एक ही स्पीसीज के, उनको हम इकोटाइप बोलेंगे, पर उनका जेनेटिक जो होगा वो सिमिलरिटी रहेगी Genetics में उनकी, ठीक है।
तो इसका क्या होगा? क्लाइन होगा करेक्ट ऑप्शन। 144 का चौथा। 145 पे आते हैं। Niche of a species in an ecosystem refers to, बोल रहा है निच किसे बोलते हैं, किसी स्पीसीज का निच क्या होता है? Function and its place of occurrence, place of its occurrence, competitive ability या centre of origin. Centre of origin और कॉम्पिटिटिव एबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है। अब प्लेस ऑफ इट्स अकरेंस की बात करें तो अगर आप इसके, अ, उसमें आएंगे डेफिनेशन में, तो habitat is living site of an organism such as pond and lake. तो ये लिविंग साइट है, living site place of its occurrence is known as habitat. Niche कैसे डिफरेंट है? निच आप कह लीजिए एक तरीके का हैबिटेट ही है, लेकिन niche is function and place of occurrence of species. ये फंक्शन और प्लेस दोनों बताता है। जैसे इस फिगर से आप देख सकते हैं यहाँ पे 1 2 3 4 5, पांच अलग अलग टाइप के बर्ड हैं। अगर आप हैबिटेट की बात करेंगे तो ये मान लीजिए ये जो ट्री बना हुआ है इसी पे रहते हैं, तो इनका हैबिटेट सबका सिमिलर होगा, लेकिन निच उनका डिफरेंट होगा। मान लीजिए ये चिड़िया जो है आ, यहाँ पे अपना खाना पानी पूरा करती है और ये इधर रहती है, ये इधर, ये इधर, ये इधर, तो इनका हैबिटेट सेम है, मतलब एक ही प्लेस पे ये रहते हैं, पर निच मतलब कैसे वो अपना खाना पानी लेते हैं वो उनका डिफरेंट होगा, ठीक है, कि वो जो रिसोर्सेज होंगे वो उनका कैसे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं वो उनके बीच में डिफरेंस होगा। तो वही फंक्शन क्या है उनका और इस प्लेस ऑफ अकरेंस, जैसे एक ही जगह पे एक ही लोकेशन पे कई सारे एनिमल्स रह सकते हैं, प्लांट रह सकते हैं, पर उनमें से कोई प्रोड्यूसर है, कोई कार्निवोर है, अब कोई प्राइमरी कंज्यूमर है, कोई सेकेंडरी कंज्यूमर है, तो वो उनका निच होता है, ठीक। तो फर्स्ट वाला करेक्ट होगा। 146 पे आते हैं। एल्टोनियन पिरामिड कह रहा है या pyramid that can not be inverted are. अब एल्टोनियन पिरामिड जो होता है कह रहा है जो कभी भी इन्वर्टेड नहीं होता वो कौन सा है? बायोमास का पिरामिड है, नंबर का पिरामिड है, एनर्जी का पिरामिड है, या biomass as well as energy दोनों का। तो इसके एक्सप्लेनेशन पे चलेंगे। पहली बात तो इसको एल्टोनियन पिरामिड क्यों बोला गया? एल्टोनियन पिरामिड इसलिए बोला गया कि ये जो इकोलॉजिकल पिरामिड्स का कॉन्सेप्ट है ये एल्टॉन ने डेवलप किया था 1927 में, इसीलिए इसको एल्टोनियन पिरामिड इस क्वेश्चन में बोला गया है। तो एल्टॉन ने दिया तो उन्हीं का पिरामिड होगा, ठीक, that is why Eltonian pyramid. अब बात करते हैं कि कौन सा इन्वर्टेड रहता है। बायोमास, अरे जो कभी भी इन्वर्टेड नहीं रहता है, बायोमास, नंबर या एनर्जी, तीन ही चीज़ है। तो बायोमास देख लेते हैं, नंबर, एनर्जी। बायोमास की अगर हम बात करते हैं तो बायोमास का पिरा-, पिरामिड जो होता है वो बोथ अपराइट और इन्वर्टेड दोनों हो सकता है। अपराइट आप देखेंगे अगर ग्रासलैंड की अगर आप बात करें बायोमास, जैसे ग्रासलैंड इकोसिस्टम में आप देखेंगे प्रोड्यूसर जैसे ग्रासेस हैं उनका नम, उनका बायोमास बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। धीरे धीरे फिर हर्बीवोर्स आएंगे जैसे चूहे या खरगोश हो गए, तो उनका, अ, बायोमास कम होगा। वहाँ पे ग्रासलैंड में ग्रासेस बहुत सारे रहेंगे, उनका बायोमास बहुत ज़्यादा होगा, उनका खाने वाले हर्बीवोर्स बहुत कम रहेंगे। फिर उनके कार्निवोर्स जैसे सांप वाँप हो गए, या ईगल हो गए, वो और भी कम होंगे। तो ऐसा जो आपको पिरामिड मिलेगा वो आपको अपराइट पिरामिड मिलेगा, ऐसे ही फॉरेस्ट इकोसिस्टम में है, ठीक है। अब लेकिन पिरामिड ऑफ बायोमास आप देखेंगे अपराइट तो है, लेकिन ये इन्वर्टेड भी हो सकता है पॉन्ड इकोसिस्टम में। पॉन्ड इकोसिस्टम में अगर आप देखेंगे तो जो बायोमास होता है प्रोड्यूसर्स का वो बहुत कम होता है, और फिर ऊपर ऊपर आप जैसे बढ़ते जाएंगे primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer, उनका साइज जो होता है बड़े होते हैं, जैसे फिशेस वगैरह हैं, ठीक है। जैसे फाइटोप्लैंक्टन हुए पॉन्ड में, उनका तो बायोमास बहुत कम होगा। फिर हर्बीवोर्स आते हैं, क्लोरेला वगैरह, फिर कार्निवोर्स में लार्ज फिशेज आती हैं तो उनका बायोमास ज़्यादा होता है। तो ऐसे ये पिरामिड जो बायोमास का है ये दोनों अपराइट और इन्वर्टेड दोनों हो गया। पिरामिड ऑफ नंबर की बात करते हैं तो सेम है, ये अपराइट होता है ग्रासलैंड में, क्योंकि नंबर की अगर हम बात करेंगे तो ग्रासलैंड में ग्रासेस बहुत ज़्यादा होंगी और ऐसे फिर इनका नंबर कम होता जाता है, उनके हर्बीवोर्स और कम होंगे, कार्निवोर्स और कम होंगे ग्रासलैंड इकोसिस्टम में। वैसे ही ये पिरामिड ऑफ नंबर जो होता है पॉन्ड इकोसिस्टम में भी अपराइट होता है, क्योंकि जो जैसे फाइटोप्लैंक्टन की मैंने बात की उनका नंबर बहुत ज़्यादा रहेगा, फिर उनको खाने वाले कम होंगे, फिर कार्निवोर और कम होंगे, तो नंबर में ये उल्टा हो जाता है, ठीक। तो अपराइट होता है ग्रासलैंड और पॉन्ड इकोसिस्टम में। वहीं पिरामिड ऑफ नंबर जो है इन्वर्टेड कहाँ पे आपको मिलता है, पैरासिटिक फूड चेन में। पैरासिटिक फूड चेन में आप देखेंगे कि जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो मिनिमम होंगे, ठीक है, और जो उनके पैरासाइट्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, ठीक। तो ये आपको आ, हो गया, इन्वर्टेड भी हो गया, ठीक। अब एनर्जी की बात करें, जो पिरामिड ऑफ एनर्जी रहता है यही आपका कभी भी इन्वर्टेड नहीं होता है, that can not be inverted is pyramid of energy, because ये हमेशा अपराइट क्यों रहता है, क्योंकि सभी टाइप के इकोसिस्टम में जो एनर्जी है वो हमेशा एक टॉपिक लेवल के बाद दूसरे टॉपिक लेवल में क्या होता है, घटती चली जाती है, और पहले ज़्यादा फिर घटता चला जाएगा। ऐसा जब होगा तो आपको जो पिरामिड मिलेगा वो हमेशा आपको अपराइट वाला पिरामिड मिलेगा और इन्वर्टेड पिरामिड कभी नहीं मिलेगा। तो इस हिसाब से क्वेश्चन ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 147 पे। Keystone species in an ecosystem are those. कह रहा है कीस्टोन स्पीसीज किसे बोलते हैं, जो मैक्सिमम नंबर पे प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं, या जो मोस्ट फ्रीक्वेंट होता है उसे बोलते हैं, विच अटेन लार्ज बायोमास जिसका बायोमास बहुत ज़्यादा होता है, या which contribute to the ecosystem properties. तो मैं आपको बताऊं कीस्टोन स्पीसीज जो होते हैं, keystone species is a species whose impacts on its community या इकोसिस्टम जिसकी भी आप बात करें is much larger and more influential. तो आपको पता है कि इकोसिस्टम में बहुत सारी स्पीसीज रहते हैं, पर वहाँ पे एक दो स्पीसीज ऐसी रहती हैं जो जिसका इम्पैक्ट उस इकोसिस्टम पे बहुत ज़्यादा पड़ता है, और वो आप एक हिसाब से कह लीजिए कि स्टोन स्पीसीज जो होता है वो कंट्रीब्यूट करते हैं उस इकोसिस्टम या कम्युनिटी के प्रॉपर्टीज़ में। मतलब आप अगर उस एक दो स्पीसीज को हटा देंगे तो बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा वहाँ के इकोसिस्टम पे, तो इसीलिए उसको की स्टोन स्पीसीज बोला जाता है। तो वही है which contribute to the ecosystem properties. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 148 पे। अ टबैको प्लांट हेटेरोजाइगट जाइगस है रिसेसिव कैरेक्टर के लिए एल्बिनिज्म, ठीक है। एक टोबैको प्लांट है जो हेटेरोजाइगोट है, हेटेरोजाइगोट का मतलब आपको पता है एक डोमिनेंट एक रिसेसिव एलील, ठीक, और वो एल्बिनिज्म के लिए रिसेसिव है, जो रिसेसिव है वो एल्बिनिज्म के लिए है। कह रहा है उसको हम सेल्फ पॉली पॉलिनेट करते हैं और उसके बाद हमें 1200 सीड्स मिलती हैं। अब ये जो 1200 सीड्स मिली इसमें बोल रहा है कि कितने सीड्स में आ, जो जीनोटाइप रहेगा सीडलिंग, सीडलिंग जो इससे वो बनेगा, सीड से सीडलिंग बनेगा, कह रहा है कितने में पेरेंट वाले जीनोटाइप होंगे, 300, 600, 900 या 1200। सबसे पहले चलते हैं हम हेटेरोजाइगोट का क्रॉस कराते हैं, उसके बाद देखते हैं 1200 सीड्स का डिस्ट्रीब्यूशन। आप यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए हेटेरोजाइगोट हुआ ना, इसका हमने क्या कराया, क्रॉसिंग कराया। क्रॉसिंग कराने के बाद आपको पता है इससे जो पॉसिबल ऑफ स्प्रिंग होंगे वो कौन कौन से होंगे, टी टी भी हो सकता है प्रोजनी में, तो चा क्योंकि आपको पता है कि one is to two is to one का जीनोटिपिक रेशियो मिलता है अगर आप सेल्फ पॉलिनेशन कराते हैं, ठीक, मोनोहाइब्रिड क्रॉस में। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे कैपिटल टी कैपिटल टी एक हो गया, एक पॉसिबिलिटी है, और यहाँ पे आपको इसको इसको क्रॉस कराएंगे तो कैपिटल कैपिटल टी मिलेगा, फिर कैपिटल टी को स्मॉल टी से कराएंगे तो ये मिलेगा। अब स्मॉल टी पे आते हैं, स्मॉल टी और कैपिटल टी का क्रॉस कराएंगे तो ये भी आपको मिलेगा, और स्मॉल टी स्मॉल टी कराएंगे तो ये, तो ये आपको one is to two is to one का जीनोटिपिक रेशियो मिलता है, ठीक। फिनोटिपिक रेशियो की बात करेंगे तो वन आ, आ, ये तीनों एक ही फिनोटाइप के होंगे तो थ्री इज टू वन। तो फिनोटिपिक रेशियो अगर बात करेंगे three is to one, genotypic ratio की बात करेंगे तो one is to two is to one, मतलब इनका जीनोटाइप अलग है, इनका जीनोटाइप अलग है, इनका जीनोटाइप अलग। कह रहा है ऐसे आपको 1200 सीट्स मिले, तो अगर आप one is to two is to one के फार्मूले से चलेंगे तो ये आपको 300 मिलेगा, ये आपको 300 मिलेगा, ये आपको 300 मिलेगा, ये आपको 300 मिलेगा ना। अब कह रहा है कौन सा इसमें से 1200 में से पेरेंटल जीनोटाइप वाले कौन होंगे, तो आपको पता है ये देखिए पेरेंट जैसे हैं ऐसे ही ये दोनों भी हैं, तो ये दोनों का नंबर तीन तीन सौ है, तो टोटल मिला के क्या हो गए, तो 600। तो 1200 में से 600 सीट्स ऐसे होंगे जिनमें जो जीनोटाइप होगा वो पेरेंटल जीनोटाइप के इक्वल होगा। तो ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, 600।
नेक्स्ट चलते हैं एक सौ उनचास, कह रहा है sunken stomata and multiple epidermis are found in leaves of. कह रहा है संकन स्टोमेटा और मल्टीपल एपिडर्मिस कहाँ पे मिलता है? तो आपको मैं बता दूं कि संकन स्टोमेटा मल्टीपल एपिडर्मिस आपने पढ़ा होगा, ये जीरोफाइट्स के जीरोफिटिक जो प्लांट होते हैं उनका एक एडाप्टेशन है। तो जीरोफिटिक अगर आप प्लांट की बात करेंगे तो नीरियम आपने पढ़ा होगा, नीरियम जो होता है ये देखिए, जब आप नीरियम का लीफ का टीएस काटेंगे तो ये तो मान लीजिए cuticle, hypodermis, palisade tissue, spongy tissue, ये स्टोमेटल चैम्बर, ये सब तो आपको मिलेगा, लोअर एपिडर्मिस। ये देखिए मल्टीपल एपिडर्मिस आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे मल्टीपल एपिडर्मिस होता है और स्टोमेटा जो होगा वो काफ़ी अंदर होगा। ये देखिए पूरा स्टोमेटल चैम्बर है। नॉर्मल होता तो आपको स्टोमेटा यहीं पे मिल जाता, लेकिन ये जीरोफिटिक है नीरियम, इसीलिए आपको यहाँ पे संकन स्टोमेटा और मल्टीपल एपिडर्मिस मिलेगा। ताकि आपको पता है जीरोफिटिक हैबिटेट वाले में आ, क्या होता है, वहाँ पे वाटर की स्कार्सिटी होती है, तो जब अंदर स्टोमेटा रहता है तो वाटर ज़्यादा बाहर नहीं निकलता है, मल्टीपल एपिडर्मिस भी उसको वाटर लूज़ करने से बचाते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 150 पे। Exposure of plants to high fluoride concentration results in necrosis और क्लोरोसिस। कह रहा है अगर हम प्लांट को जो है एक्सपोज करते हैं हाई फ्लोराइड कंसंट्रेशन से तो वहाँ पे नेक्रोसिस और क्लोरोसिस होता है। और जो हमें देखने को मिलता है किस में पूछ रहा है, लीफ टिप या लीफ मार्जिन में, स्टेम के टिप पे, petiole but not lamina of the leaf, only midrib of lamina. तो जब आप आएंगे फ्लोराइड के ये चार्ट है, यहाँ पे अलग अलग पॉल्यूटेंट हैं, Ecology से आया हुआ क्वेश्चन है, और वो प्लांट पे इंजरी क्या होती है, तो ये एक पेपर है मैंने आपको बताया था सुजलाई सुब्रमण्य देवानंदन का 2015 का, उसी से ये लिया गया है। इनका एक्सपेरिमेंट पाइन पे था और वहाँ पे इन सब का पॉल्यूटेंट का इंजरी जो सिम्टम है वो इन्होंने पाइन पे बताया था। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि फ्लोराइड का जो होता है, ये, ये है फ्लोराइड थर्ड नंबर पे, ये रेड ब्राउन डिस्टल नेक्रोसिस देता है। डिस्टल नेक्रोसिस का मतलब डिस्टल पार्ट पे जहाँ से लीफ जुड़ी होती है उससे दूर। तो आप देखेंगे कि स्टेम टिप तो नहीं है, मिड रिब और जो लैमिना होते हैं ये डिस्टल पोर्शन होते नहीं हैं, और पेटियोल जो होता है ये भी प्रॉक्सिमल पोर्शन है, डिस्टल पोर्शन है नहीं। डिस्टल पोर्शन की अगर हम बात करें तो जो लीफ का टिप होता है वो आपका डिस्टल टिप में आ, डिस्टल पोर्शन पे आता है, और लीफ के मार्जिन भी आप कह सकते हैं वो डिस्टल में आप आता है। तो ये ही आपका ऑप्शन जो है करेक्ट होगा, ठीक। तो इसी के साथ ये जो है आपका 2012 का जो है क्वेश्चन पेपर समाप्त होता है। होप कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। ओके, तो इसका जो है पूरे का 2012 का जो PPT है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दे रहा हूँ, आप इसको पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो ये आप वीडियो देख रहे थे आपके चैनल Masters of Botany पे। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप जब किसी चैनल को सब्सक्राइब किए रहते हैं तो वो चैनल जब भी कोई वीडियो डालता है तो आपके पास जाता है नोटिफिकेशन। जैसे आपको अदर नोटिफिकेशन आते हैं व्हाट्सएप या फेसबुक के, तो वहाँ भी आपके पास आता है नोटिफिकेशन। आप से कोई वीडियो जो है मिस नहीं होगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को भी देखना मत भूलिए, वहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट BHU से रिलेटेड जो है वीडियोस के लिंक हैं। और हमारा जो चैनल है ये मौजूद है आपका फेसबुक पे, आप सर्च करेंगे Masters of Botany वहाँ पे आपको मिलेगा। तो फेसबुक पेज को ज़रूर लाइक कीजिए। टेलीग्राम पे भी हम मौजूद हैं, Masters of Botany आप सर्च करेंगे तो सेम लोगो आपको वहाँ पे मिलेगा। तो सारे अपडेट्स के लिए आप हमसे हर जगह जुड़े रहिए। ओके, चलता हूँ मैं, आ, मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में कोई और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you for watching this video.